जी नमस्कार, मेरा नाम सनी श्रीवास्तव, स्वागत आपका exampur के टीचिंग स्कूल यूट्यूब चैनल पे। देखिए, kvs ने दो मुद्दों पर अपनी राय जाहिर कर दी है, जिसमें पहला मुद्दा जो उनके पास ग्रीवेंसेस के थ्रू पहुंचा, जिस पर हम लोग बात भी कर रहे थे। पहला मुद्दा यह था कि CTET APPEARING स्टूडेंट जो इस बार हैं, जो 2022-23 का पेपर देने जा रहे हैं, उन्हें KVS में अलाउ किया जाए पेपर देने के लिए, और इसको लेकर बहुत सारे बच्चों ने इसकी शिकायत की थी। KVS ने इसे कंसिडर किया, पर उन्होंने जो जवाब दिया वो बिल्कुल भी हमारे हित में नहीं है और ना ही हमारे हक में है। और उनका जवाब ये है, पहली ग्रीवेंसेस पे उन्होंने जवाब दे दिया कि वो अलाउ नहीं करेंगे। उन्होंने सीधा कहा है, candidates acquiring essential qualification on the last date of submission of application form will be eligible for the post applied for. यानी जो 26 दिसंबर तक अगर आप जो आपको कहा गया है नोटिफिकेशन में, अगर आप वो रखते हैं सीमा, तो आप अलाउ होंगे, नहीं तो नहीं होंगे, तो अपीयरिंग स्टूडेंट का चांस नहीं बनता है। दूसरी बात कि कोविड 19 के दौरान जो बच्चे ओवर एज हो गए थे उनको अलाउ कर दिया जाए, क्योंकि इस दौरान नोटिफिकेशन नहीं आया था, तो नोटिफिकेशन ना आने की वजह से वो बच्चे ओवर एज हुए हैं, तो KVS ने उस पर भी दुर्भाग्यपूर्ण है, पर KVS ने उस पर भी मना कर दिया है कि वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से ऐसा कोई AGE RELAXATION नहीं मिलेगा। तो CTET APPEARING स्टूडेंट KVS का एग्जाम नहीं दे सकते, और जिन लोगों को AGE RELAXATION की बात करनी थी उनका, उनके लिए भी निराशा हाथ लगी है। पर जो बच्चे दे रहे हैं पेपर, जो बच्चे एलिजिबल हैं, जिन बच्चों ने फॉर्म भर लिया है, वो अपनी तैयारी जारी रखें। उम्मीद करते हैं कि KVS अगली नोटिफिकेशन जल्दी निकालेगा, 4 साल का समय नहीं लेगा इस बार तक, तो चीजें ठीक रहेंगी। ध्यान रखिएगा अपना, तैयारी जारी रखिए। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।